नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। khand shiksha adhikari यानी कि block education officer की डेली test series में स्वागत है आपका। दो test हो चुके हैं ऑलरेडी, ये mock test नंबर तीन है, ठीक है, दोनों भाषाओं में है ये। ये वाला जो test है ये khand shiksha adhikari के लिए तो मैं बना रहा हूँ, लेकिन जो बाकी एग्जाम्स हैं जैसे यूपी पीसीएस 2020 का prelims, UP triple S C के exam, MP PCS, OPSC, दूसरे state PCS, SSC, 66 BPSC, Allahabad high court और बाकी सभी के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका हमारा पेड ग्रुप भी चालू हो गया है और वो 28 दिसंबर से है, उसमें कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा। प्लस ये जितनी भी मैं डे वाइज series जो बनाऊंगा, प्लस जो डेली mock test बनाऊंगा और प्लस जो फुल लेंथ test series बनाए जाएंगे और प्लस कंप्लीट स्टडी मटेरियल, सब कुछ पेड ग्रुप में मिलेगा। उसमें रीजनिंग, मैथ सब कुछ मिलेगा, ठीक है, सबकी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। वीकली जो है उसमें test भी होगा, उसमें अलग रहेगा। ये वाली पीडीएफ भी उसी में मिलेंगी। देखिए, अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो दो नंबर है हमारे, इनको जो है आप इन पे कॉल करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट मटेरियल मिल जाएगा प्री के लिए 8564880530, 9696066089। एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर ये test series को कंटिन्यू रखना है तो प्लीज़ आपका भी पार्टिसिपेशन चाहिए। 35 क्वेश्चन जैसे हम लोग लेंगे डेली, ये फॉर्मेट फिक्स किया है मैंने। 35 क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से दूंगा और प्लस 2-3 क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा डेली। तो आपको क्या करना है, 35 में से जितने सही हुए, मान लीजिए आपके 20 सही हुए तो 20/35 ऐसे लिखना है, प्लस जो मैं क्वेश्चन पूछूंगा उनके आंसर लिखने हैं। ये आपको ज़रूर करना है। ये वाला अगर आप करते रहे तो डेली हमारी तरफ से भी कंटिन्यू रहेगा। इतना साथ चाहिए बस, साथ में ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन इसमें चालू कर लेते हैं। इसमें देखिए जो बदला हुआ पैटर्न है, यूपी पीसीएस के पैटर्न के हिसाब से ही मैंने test series बनाई है ये। और बीईओ का एग्ज़ाम काफ़ी दिनों बाद हो रहा है तो थोड़ा सा टफ होने की उम्मीद है। हालांकि हम यहाँ पे कई सारे क्वेश्चन जो है हमारे थोड़े बड़े से हैं, तो उसमें एक एक क्वेश्चन में तीन तीन जो है आंसर छिपे रहते हैं। कई स्मॉल जो मतलब ईजी क्वेश्चन भी लिए हैं, टफ भी लिए हैं, मॉडरेट भी लिए हैं, सारे लेवल के क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन है जो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। प्रियम्बल को क्या अमेंड नहीं कर सकती है पार्लियामेंट, क्या प्रियम्बल को पार्ट नहीं माना गया है, और प्लस जो सोवरेंटी ऑफ इंडिया होती है इसका क्या मतलब होता है कि कोई एक्सटर्नल पावर हमको नहीं डिक्टेट कर सकती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। इन तीनों में से करेक्ट बताना है। इसका करेक्ट आंसर है सी। सी इसलिए है क्योंकि तीसरा स्टेटमेंट सिर्फ यहाँ पे करेक्ट है। सोवरेंटी का मतलब ही यही होता है कि कोई हमको दूसरा नहीं बता सकता है, दखलंदाजी नहीं लबर लबर कर सकता है हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कैसे रूल करना है, क्या करना है, ये सब, ठीक है। सिंपल देसी भाषा में यही इसका मतलब होता है कि हम सोवरेन हैं, ठीक है, हम जो है हम अपने डिसीजन लेने के लिए इंडिपेंडेंट है, हमको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो पहले दोनों स्टेटमेंट है वो गलत है, क्योंकि प्रियम्बल को अमेंड किया जाता है, मतलब किया जा सकता है संसद के द्वारा, ठीक है। दूसरी बात है प्रियम्बल को माना गया है पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, दोनों सही हैं, ये ये तीसरा गलत है। <coughs> इससे क्या हो सकता है कि इससे ये दोनों क्वेश्चन अलग से भी पूछे जा सकते हैं। अभी एक क्वेश्चन आया था यूपी पीसीएस 2019 में कि प्रियम्बल क्या इन्फोर्स किया जा सकता है कि नहीं, तो वो भी जो है नहीं, प्रियम्बल को इन्फोर्स नहीं कर सकते हैं, लेकिन अमेंड कर सकते हैं, और ये पार्ट भी है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। पहले का आंसर है सी। दूसरा क्वेश्चन अभी लेटेस्ट एक करंट अफेयर का है, एक स्टॉर्म है यानी कि आपका तूफान है एल्सा और फैबियन, ये कहाँ पे आया था ये बताना है आपको। इसका करेक्ट आंसर है बी, साउदर्न यूरोप, ईस्टर्न यूरोप में आया है ये, सॉरी वेस्ट यूरोप से लेके साउथ यूरोप की तरफ बढ़ रहा है, मतलब कुल मिला के यूरोप में आया है ये। सेकंड का बी है। थर्ड वाला, इनमें से कौन सा वेल्डिंग इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं? चार ऑप्शन है। यूपी पीसीएस का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, कई बार घुमा घुमा को पूछते हैं ये लोग। थर्ड का है सी, एसिटिलीन है इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है इसमें जेम्स एंड्रयू रामसे, ये क्वेश्चन है यूके पीसीएस में पूछा गया था, यूपी पीसीएस में भी पूछा जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेम्स एंड्रयू रामसे ये किसका वास्तविक नाम था? ये किसका था आपका? आ, ये ए लॉर्ड डलहौजी का, ठीक है। इनमें से बताना है कि ब्लू वाटर पॉलिसी से रिलेटेड कौन है आखिर, इनमें से कौन जो है जिसने ब्लू वाटर पॉलिसी लाई थी? ये जो है आपका फिफ्थ का करेक्ट आंसर है ए, डी अल्मेडा, ठीक है। अच्छा ये बताइए ब्लू वाटर पॉलिसी का क्या मतलब था, कोई बता सकता है यहाँ पे? और डी अल्मीडा जो है क्या था ये, वो फ्रांस का था कि कहाँ का था, पोर्टुगीज था ये, डच का था, कहाँ का था ये एग्जैक्टली? नेक्स्ट है इसमें पूर्ण स्वराज का रिजोल्यूशन ये कब पास किया गया था? सिक्स का करेक्ट आंसर है आपका डी, लाहौर सत्र 1929 रावी नदी के किनारे किया गया था। उसी के बाद 26 जनवरी को 1930 को पहला बार झंडा भी फहराया गया था। इसीलिए 26 जनवरी को बाद में जब हम आज़ाद हो गए तब भी हमने 26 जनवरी 1950 को जो है हमारा जो संविधान है वो फाइनली जो है वो रिपब्लिक इंडिया बना था, ठीक है। इसीलिए मतलब कुछ प्रोविज़न आ गए थे 26 नवंबर को, लेकिन बाकी पूरी तरह से जो है संविधान लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को, ठीक उसी डेट की याद में। इनमें से बताना है आपको कौन सा नॉट करेक्टली मैच्ड है। ये वाला हमेशा याद रखिएगा, क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आए ये जरूर पूछ देखिए कि क्या सही पूछा है क्या गलत पूछा है। इसमें कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, आता हुआ क्वेश्चन गलत हो जाता है। यहाँ पे नॉट करेक्ट पूछा है। सेवन का करेक्ट आंसर है डी, क्योंकि बाकी तीन सही हैं। बंदीपुर है कर्नाटक में, मानस है आपका असम में, पेरियार है केरला में, सिंपली पाल लेकिन मध्य प्रदेश में नहीं है। कहाँ पे है जल्दी से कमेंट करके बताइए। एट क्वेश्चन है, ये थोड़ा, ये भी थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल भी है, फैक्ट भी है इसमें। सोशलिस्ट वर्ड को कब जोड़ा गया था, क्या ये सही है, क्या इसको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से जोड़ा गया था? और दूसरी बात है इसका मेन एम क्या था, ठीक है। एट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ए, पहला वाला सही है। देखिए फोर्टी सेकेंड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था उससे तीन वर्ड जोड़े गए थे, एस एस आई, मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, एक तो है इंटीग्रिटी, एक है सोशलिस्ट, दूसरा वर्ड कौन सा है वो आप कमेंट करके बताएंगे। और दूसरी बात यह है सोशलिस्ट का मतलब है इनइक्वालिटी कहाँ कहाँ खत्म करना, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक, रिलीजियस नहीं, ठीक है। तो ये सेकंड गलत है। नाइन क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि अगर भारत में किसी राज्य का जो है आपको नाम चेंज करना हो, बदलना हो, तो इनमें से किसके द्वारा किया जा सकता है? इसका करेक्ट आंसर है डी, सिर्फ पार्लियामेंट के पास ही राइट है, यानी कि संसद के पास सिर्फ अधिकार है कि वो किसी स्टेट का नाम जो है चेंज कर सकते हैं, नाम बदल सकते हैं। किस आर्टिकल के तहत होता है ये?
जल्दी से कमेंट करके बताइए ये किस आर्टिकल के तहत होता है, आर्टिकल टू है कि थ्री है? ये मैंने सारे आर्टिकल अलग से एक्सप्लेन कर रखे हैं, लक्ष्मीकांत पॉलिटी वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए। टेंथ क्वेश्चन है, इनमें से कौन कौन से जो है फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार हमारे कौन कौन से हैं? टेंथ का करेक्ट आंसर है यहाँ पे, ये देखिए पाँच लिखे हुए हैं और इसका करेक्ट आंसर है टेंथ का C, one three four five, two वाला नहीं, राइट टू वोट कौन, वो फंडामेंटल राइट नहीं है, लीगल राइट है सिर्फ, ठीक है, याद रखिएगा। Right to die with dignity, गरिमा के साथ मरने का अधिकार, ये भी है फंडामेंटल राइट, आर्टिकल ट्वेंटी वन में ही आता है। ट्वेंटी वन एक ऐसा आर्टिकल है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कई बार इंटरप्रेट किया है और कई सारी चीज़ें जो है मतलब इवन हवा, स्वच्छ हवा का जो है, खाने तक का जो है अधिकार और प्लस बहुत सारी चीज़ें इसमें गुजर देते हैं ट्वेंटी वन वाले में। तो इसको बार बार जो है सुप्रीम कोर्ट आज भी जो है इसको इनलार्ज करता जा रहा है। राइट टू प्राइवेसी ये भी डाल दिया है, ठीक है, राइट टू प्राइवेसी भी है आपका। वन थ्री फोर फाइव जो है ये फंडामेंटल राइट हो गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और इसके बाद इलेवेंथ क्वेश्चन, इंडियन फेडरल जो सिस्टम है वो किस पे बेस्ड है, मतलब किस देश के उस पर प्रणाली पर आधारित है। इलेवेंथ के क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सी, ठीक है, कनाडा पर बेस्ड है। जो फंडामेंटल राइट होते हैं उनको कौन जो है एक्सपेंड कर सकता है भारत में, मौलिक अधिकारों का दायरा किसके द्वारा विस्तारित जो है किया जा सकता है, इसका करेक्ट आंसर बताना है। और इसमें जो है आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है डी, ठीक है, वन टू फोर। देखिए सुप्रीम कोर्ट भी जो है बढ़ा सकता है, हाई कोर्ट भी, और वो ये पार्लियामेंट भी, लोअर कोर्ट नहीं कर सकता है, ठीक है। वैसे भी सुप्रीम कोर्ट एक चीज़ और है, थर्टी टू आर्टिकल के तहत अगर हमारा कोई फंडामेंटल राइट वायलेट हो तो हम डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, ये भी एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है। और आर्टिकल टू ट्वेंटी सिक्स के तहत हम यहाँ जा सकते हैं हाई कोर्ट में, लेकिन हाई कोर्ट का जो दायरा है वो फंडामेंटल राइट से भी ज़्यादा होता है, मतलब हम फंडामेंटल राइट को इन्फोर्स कराने के लिए भी हाई कोर्ट जा सकते हैं, बाकी राइट को भी, लेकिन फंडामेंटल राइट के लिए हम सिर्फ आ, केवल अगर फंडामेंटल राइट की बात करें तो हम सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं डायरेक्टली। ये सब चीज़ मैंने बताई हुई है, ठीक है। और ये लक्ष्मीकांत वाली पॉलिटी बताई हुई है। ये नेक्स्ट है इसमें थर्टीन क्वेश्चन, इसमें तीन स्टेटमेंट लिखे हैं, आपको इनमें से इनकरेक्ट यानी कि गलत वाला बताना है। थर्टीन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सी। पहला दूसरा जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल जो है आपका, सॉरी एक मिनट रुकिए, थर्टीन का क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें? हाँ, ये वाला जो है स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो आर्टिकल फोर्टीन में रूल ऑफ लॉ है उसमें स्टेट यानी कि राज्य किसी को पनिश कर सकता है सिटीजन को सिर्फ इस चीज़ के लिए कि अगर उन्होंने कोई लॉ वायलेट किया है। और दूसरा वाला भी सही है, लाइफ और पर्सनल लिबर्टी वाला आर्टिकल ट्वेंटी वन में आता है। तीसरा वाला नहीं सही है क्योंकि जो आपका prohibition of employment of children ये वाला ट्वेंटी थ्री का नहीं है, ये ट्वेंटी फोर का है, तो यही वाला गलत है, थ्री वाला गलत है, इसीलिए यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा है। थर्टीन का करेक्ट आंसर है सी, ठीक। फोर्टीन में आपको बताना है ये directive principle of state policy जो था इसके आ, कौन कौन से हैं, मतलब इनमें से ये जो चार लिखे हुए हैं इनमें से कौन कौन सा है जो राजनीति के निदेशक निर्देशक सिद्धांतों में से आता है।
इसका करेक्ट आंसर है आपका, जल्दी से पढ़ के बताइए, फोर्टीन वाले में आपका करेक्ट आंसर है सी, ये चारों ही हैं, मतलब free legal aid to poor, ये किस आर्टिकल के तहत आता है जल्दी से बताइए। और प्लस जो वर्क और मैटरनिटी लीव के लिए प्रोविजंस बनाने के लिए, वर्कर का मैनेजमेंट जो होता है उसमें पार्टिसिपेशन के लिए, और लेवल ऑफ न्यूट्रिशन को बढ़ाने के लिए। इसीलिए जो है पार्लियामेंट या संसद कई बार लॉ बनाती रहती है इसके लिए। फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी की हमेशा लड़ाई चलती रहती है। फिफ्टींथ इसमें करेक्ट बताना है, ये देखिए हड़प्पा वाला है, कहाँ पे क्या मिला था उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। फिफ्टीन का करेक्ट आंसर है आपका सी, चारों ही सही है। लोथल में डॉकयार्ड मिला था, वही चीज़ हिंदी में भी लिखी हुई है, हिंदी वाले जो है कंफ्यूज मत होइएगा। कालीबंगन में जो है आपका जोते हुए, जाते हुए नहीं जोते हुए क्षेत्र मिले थे, फील्ड मिले थे। धोलावीरा में आपका ये एक मिला था शिलालेख, और प्लस ये बानावली में टेराकोटा रिप्लिका मिला था ये, ठीक है, एक हल्का। तो चारों सही है। फिफ्टीन का है सी। सिक्सटीन में बताना है, ये जो है आर्ट है, ये मतलब किस राजा, किस साम्राज्य में कौन सी आर्ट फेमस थी, इसका बताना है। यहाँ पे मैच द फॉलोइंग है इसमें से, लेकिन आपको इनकरेक्ट बताना है। सिक्सटीन का इनकरेक्ट वाला है आपका, यानी कि इसका करेक्ट आंसर क्या है, सिक्सटीन का है बी, ठीक है। हाँ, तो इसमें जो है आपको इनकरेक्ट पूछा गया है, ठीक है। सिक्सटीन का करेक्ट आंसर होगा आपका बी। सिर्फ वन वाला सही है, कुषाण के टाइम पे गांधार आर्ट थी, बाकी तीन ये गलत है। कोई बताएगा अजंता पेंटिंग किसके टाइम पे थी, प्लस पहाड़ी स्कूल ऑफ पेंटिंग किससे संबंधित है, पेंटेड ग्रे वेयर ये किससे संबंधित है, ये वाला आप बताएंगे कमेंट करके। इसमें बताना है कि इसमें से कौन कौन से एनिमल जो थे जो हड़प्पन कल्चर में सील और जो आपके टेराकोटा आर्ट में पाए गए थे, उनमें से कौन कौन से एनिमल पाए गए थे वहाँ पे, मतलब चित्रित थे। सेवनटीन का करेक्ट आंसर है B, one two three, one two three, elephant, rhinoceros हो गया और टाइगर हो गया, काउ नहीं था, ठीक है, ये तीनों थे, ये वन टू थ्री होगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है इसमें इनकरेक्ट बताना है आपको, ये जो है बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, चारों काउंसिल का यहाँ पे दिया हुआ है, अब ये बताना है आपको इनकरेक्ट कौन सा है ये। और एटीन का करेक्ट आंसर है आपका, इनकरेक्ट पूछा है यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, एटीन का करेक्ट आंसर है आपका डी, वन और टू इनकरेक्ट है, ठीक है, क्योंकि जो आपकी पहली वाली हुई थी वो राजगृह में हुई थी, आर वी पी के मैंने आपको कई बार बताया ट्रिक, इसके लिए कई बार हम लोग डे वाइज भी एनालिसिस कर चुके हैं। पहली वाली राजगृह में हुई थी तो ये गलत हो गया, और दूसरी वाली वैशाली में हुई तो ये गलत हो गया, ये दोनों जो इंटरचेंज कर दिए गए, बाकी सब सही है, इसीलिए आंसर हुआ डी। एमएसपी को कौन फिक्स करता है ये बताना है, एमएसपी यानी कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है, इसका करेक्ट आंसर है <coughs> गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। इन चारों में से अगर ऑप्शन है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही है, ठीक है। अच्छा, एग्जैक्टली कौन सी संस्था करती है बताएगा कोई?
नेक्स्ट है इसमें आपको ये बताना है करेक्ट मैच, ट्वेंटी का करेक्ट आंसर बताना है, इनमें से कौन सा सही है। ये जो फॉरेन ट्रेवलर्स आए थे वो किसके टाइम पे आए थे, ये है मतलब बेसिकली इसका ये है सार। <coughs> ट्वेंटी का आपका करेक्ट आंसर है बी, वन टू थ्री तीनों ही सही हैं, ठीक है। मेगास्थनीज आया था मौर्यन पीरियड में और फाइन आया था गुप्ता पीरियड में, ह्यूनसांग जो आया था पोस्ट गुप्ता में, गुप्ता काल के बाद। नेक्स्ट इसमें बताना है, दो स्टेटमेंट लिखे हुए हैं, इनमें से इनकरेक्ट बताना है, गलत कौन सा है। ट्वेंटी वन का आपका करेक्ट आंसर है डी, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। गुप्ता जो शासक थे उन्होंने सिल्वर कॉइन जो किए थे, चांदी के सिक्के जिसको रूपका बोलते थे, और इनको ये जो ये जितने भी ये सिक्के हैं ये नॉर्दर्न पार्ट जो है मतलब उत्तरी पार्ट में पाए जाते हैं, और भरतपुर जो है राजस्थान में वहाँ बहुत सारे पाए जाते हैं। दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए कोई भी गलत नहीं है। ट्वेंटी वन का इसीलिए डी है, ठीक है। उसके बाद है ट्वेंटी टू, इनमें से ये चार सिटी के नाम लिखे हुए हैं, इनमें से आपको ये बताना है कि डाई यूरिनल जो रेंज ऑफ टेम्परेचर वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे होगी, मतलब कि कुल मिला के मैक्सिमम और मिनिमम में सबसे ज़्यादा डिफरेंस कहाँ पे होगा ये बताना है आपको। जो टेम्परेचर होता है ये कहाँ पे होगा। ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर है डी। देखिए ये डिजर्ट है और डिजर्ट बहुत जल्दी से हीट लॉस भी करता है, बहुत जल्दी से जो है हीट गेन भी करता है, मतलब ठंडा भी बहुत जल्दी होता है और जो है गर्म भी बहुत जल्दी होता है। ये प्रॉपर्टी आपने अगर एन सी ई आर टी पढ़ी होगी तो ज़रूर ये पढ़ी होगी। इसीलिए जो है राजस्थान में जैसे जो है टेम्परेचर बहुत ज़्यादा भी जाता है और रात में बहुत ठंड भी पड़ती है। ट्वेंटी टू का ये मतलब ऐसा कभी क्वेश्चन आ जाए ना तो इसमें सीधे जो है आप अगर डिजर्ट वाला कोई ऑप्शन दिख रहा हो <coughs> तो वो वाला करिएगा। ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर है डी, ठीक है। ट्वेंटी थ्री में चलते हैं, इसमें आपको बताना है, देखिए ये जो है झूम कल्टीवेशन आपने सुना होगा, ठीक है, उन्हीं के कई जगह पे नाम है, तो इनमें से ये बताना है कि करेक्ट कौन सा है इसमें से। ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर है आपका C, one two three four five six seven, ये सातों नाम सही हैं। झूम कल्टीवेशन को दहिया बोलते हैं एमपी में, पोहू बोलते हैं आंध्र प्रदेश में, पोडू बोलते हैं पामा देवी उड़ीसा में, मिल्पा बोलते हैं मैक्सिको में, कोनुको बोलते हैं वेनेजुएला में, रोका बोलते हैं ब्राजील में और मैसोल बोलते हैं सेंट्रल अफ्रीका में। तो देख रहे हैं आप एक एक क्वेश्चन कितना कॉम्प्रिहेंसिव है ये। अब इससे पूरा जो है झूम कल्टीवेशन वाला कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया। ऐसे ही क्वेश्चन है हमारे कई सारे, ठीक है। अब ये नेक्स्ट है इसमें क्वेश्चन कि ये कौन था जिसको कि बेस्ट सर्जन बोलते थे एंशियंट इंडिया में गुप्ता के टाइम पे। उसने सुश्रुत संहिता लिखी थी, फोर्थ सेंचुरी में बिलोंग करता था, फोर्थ सेंचुरी का था ये, फोर्थ सेंचुरी एटी का था वो, चौथी शताब्दी से संबंधित है। इसका करेक्ट आंसर है ट्वेंटी फोर का डी, सुश्रुता, ठीक है। नेक्स्ट इसमें इनकरेक्ट बताना है। ये जो है दो स्टेटमेंट दिखे हुए हैं कि कौन सी नदी है जो आपकी अर्ली वैदिक पीरियड में, ठीक है, प्रारंभिक जो वैदिक काल था उसमें सबसे ज़्यादा बार जो उल्लेख किया गया है वो कौन है, सिंधु है, ठीक है। दूसरा है कि पांच जो कार्डिनल प्रिंसिपल हैं जैनिज्म के, वो फॉलो करे जाते हैं जो जो मतलब इनका मॉन्क होता है, ठीक है, जो भिक्षु होते हैं उनको पांच करे जाते हैं, उनको महाव्रत बोलते हैं। और अगर कोई ऐसा ही है, मतलब एक अनुयायी है, कोई नॉर्मल लेमन है, तो उस मतलब नॉर्मल जो है अनुयायी उनको अनुव्रत बोलते हैं। जो भिक्षु फॉलो करते हैं उनको महाव्रत, और जो लोग नॉर्मल लोग फॉलो करते हैं वो अनुव्रत। ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, इसलिए कोई गलत नहीं है, इसलिए इसका आंसर है सी। ट्वेंटी सिक्स में बताना है आपको, ये भी जो है तीन क्वेश्चनों का मिक्सचर है ये, और इसमें आपको बताना है इनकरेक्ट, ठीक है। इसमें से ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर होगा डी, इनकरेक्ट वाला पूछा है क्योंकि यहाँ पे। पहली बात तो ये कि अगर ये पूछेंगे कि डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति राज्य के नीति निर्देशक जो सिद्धांत होते हैं, इनको नॉवेल फीचर, ठीक है, ये किसने बोला था? बी आर अंबेडकर ने बोला था, ये बिल्कुल सही है। ये जो डीपीएसपी है पार्ट फोर में कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है, बिल्कुल सही है। तीसरा जो है ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि क्लासीफाई नहीं किए गए हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है कि तीन टाइप के होते हैं डीपीएसपी, सोशलिस्ट, गांधीयन और लिबरल इंटेलेक्चुअल। ये सिर्फ जो है इनके आ, मतलब किस तरह से ये डिफाइंड है उनके हिसाब से लोगों ने जो है कहना चालू कर दिया है, लेकिन ये संविधान में कहीं भी मेंशन नहीं है। संविधान में नीति निदेशक जो सिद्धांत है उनका कोई वर्गीकरण है ही नहीं, ठीक है, उसमें कोई क्लासिफिकेशन नहीं दिया हुआ है, ठीक। तो ये वाला गलत है, याद रखिएगा आगे के लिए। ट्वेंटी सेवन में आपको इनकरेक्ट बताना है। डीपीएसपी के बारे में तीन स्टेटमेंट हैं और ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर है आपका डी, क्योंकि तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। डीपीएसपी आर्टिकल थर्टी एट से लेके फिफ्टी वन तक में मेंशन किए गए हैं, उल्लेख किया गया है इनका। थर्टी सिक्स जो है वो राज्य की डेफिनेशन बताता है। ग्रैनविल ऑस्टिन ने डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट को बोला था कॉन्साइंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, संविधान की मूल आत्मा। ये तीनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए कोई गलत नहीं है। ट्वेंटी सेवन का इसलिए होगा डी। ट्वेंटी एट में नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट जो दो हज़ार ग्यारह का हुआ था, उसने एक नया डीपीएसपी जोड़ा था, वो कौन सा था वो बताना है आपको। ट्वेंटी एट का करेक्ट आंसर है ए, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी कि सहकारी समितियाँ। ये जो है आपके, देखिए ये थोड़ा अजीब सा क्वेश्चन लगेगा आपको, लेकिन है क्वेश्चन ये, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। पहली बात तो इनका हेडक्वार्टर पता होना चाहिए आपको, और फिर उनको जो है आपको नॉर्थ से साउथ में मेंशन करना है, नॉर्थ से साउथ यानी कि उत्तर से दक्षिण की ओर लगाना है, ठीक है। ये हमारी test series का ही पार्ट है, इसीलिए यहाँ पे दिया हुआ है। ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर है सी, ठीक है। पहले का हेडक्वार्टर अंकटाड का कहाँ पे है? जिनेवा में है। दूसरे का जो है यूनेस्को का पेरिस में है, और तीसरे का इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गुड़गांव में है। ये वाला क्वेश्चन मैंने पिछले साल की test series में दिया था, ये अभी आया था दो हज़ार उन्नीस में, ये क्वेश्चन एग्जैक्टली आया था I S A का हेडक्वार्टर। तो मतलब ये जो है हमारे से इनडायरेक्टली हुआ क्वेश्चन, समझ रहे हैं आप। ये वाला जो test series से ही मैंने काट के क्वेश्चन दिया है, ये जो पुरानी test series में अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो भी मैं इसमें दे रहा हूँ, इस ये जो आपकी चलाई है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ें हैं, ये मतलब कई सारे क्वेश्चन डायरेक्टली आते हैं, कई सारे इनडायरेक्टली, तो ये इनडायरेक्ट क्वेश्चन हुआ। ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर है सी, ठीक है, वो टू वन थ्री।
थर्टी क्वेश्चन की पहला फैक्ट्री एक्ट कब पास किया गया था? इसका करेक्ट आंसर है ए, अठारह सौ इक्यासी। कई सिंपल क्वेश्चन भी लिए हैं, आप बताइएगा, स्कोर जरूर बताइएगा। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को जो है फांसी पे कब लटकाया गया था? ये तो रटा होना चाहिए। डी है, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस, कई बार पूछा गया है। कौन सा गुप्ता शासक था जिसने कि हुणों को हराया था? ये कौन था आपका? ये है आपका सी, स्कंदगुप्त, ठीक है। ये क्वेश्चन कुछ हैं जो यूपी पीसीएस के काफ़ी फेवरेट हैं। सबसे पहली बार कृषि का <coughs> प्रमाण कहाँ मिला था? भारतीय उपमहाद्वीप में। ये मिला था आपका सी, यानी कि मेहरगढ़ में। थर्टी थ्री का सी है। फिर एकदम कि ये अगर आप देखेंगे स्वतंत्रता संग्राम में एक जो है एक्ट के बारे में ये बोला गया था, hungry man being offered stone, मतलब एक भूखे आदमी को जो है आप पत्थर की पेशकश कर रहे हैं। ये कहाँ पे जो है किससे जो है संबोधित किया गया था? थर्टी फाइव, थर्टी फोर का है ए, रॉलेट एक्ट में बोला गया था ये, ठीक है। पुडुचेरी, आपने सुना होगा पुडुचेरी यूनियन टेरिटरी है जिसकी लेजिस्लेटिव असेंबली भी है। ये भारत के किन किन राज्यों को टच करता है ये बताना है। इसका करेक्ट आंसर है डी, क्योंकि पुडुचेरी कई जगह जो है उसके छोटे छोटे से पार्ट हैं, आंध्र प्रदेश और केरल और तमिलनाडु तीनों को टच करता है। ये ध्यान रखिएगा आप, अगर आपने मैप देखा हो कभी इंडिया का तो ऐसे ये फैला हुआ है, ठीक है, ये है। इसी के साथ क्वेश्चन खत्म हुए ये। आप जरूर प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है जरूर बताइएगा पैंतीस में से कितने सही हुए। आपको ऐसे लिखना है बीस सही हुए तो बीस बटा पैंतीस, और प्लस जो मैंने क्वेश्चन पूछे हैं उसके आंसर, और ये जो दो क्वेश्चन है ये आपके लिए हैं क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन, ये आर ओ के जो क्वेश्चन है यूपी पीसीएस के प्रीवियस ईयर के, आप इनको सॉल्व करिए, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। सिस्टर का जो है two one two three four five है, ए आर सी का सिक्स फाइव एट है, अरेस्ट का बताना है आपको, ठीक है। फिर ये दूसरा क्वेश्चन ये वाला है, आपको ये थ्री इंटू फोर जो है सोलह सौ नौ है, पाँच इंटू छः जो है तीन हज़ार छः सौ पच्चीस है, एक इंटू दो चार सौ एक है, तो चार इंटू सात क्या होगा। और ये जो चार्ट है इसमें मिसिंग नंबर को आपको यहाँ बताना है, कौन सा नंबर आएगा इनमें से चारों में से, जल्दी से कमेंट करके बताइए। और ये जो है हम series फॉलो करते रहिए, इसकी पूरी प्लेलिस्ट भी बना दी है मैंने बीओ की, उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं वो तो आप देखते ही रहिए, ठीक है। और प्लस जो है आप जो test series है वो भी इसी प्लेलिस्ट में इंक्लूड करते जाएंगे। जल्दी ही हम लोग हिंदी के लिए पूरी प्लेलिस्ट बना देंगे जो मेंस के लिए तैयारी होगी, तो मेंस की भी तैयारी हम लोग साथ में करते रहेंगे। ऑल the best है, जय हिंद। अपना स्कोर जरूर लिखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करने की इसको कोशिश करिएगा। पेड ग्रुप नहीं ज्वाइन कर सकते हैं कोई बात नहीं, यहाँ पे जो वीडियोज़ हैं उनके नोट्स बनाइए, लेकिन जो वीडियोज़ की पीडीएफ है प्लस पूरा स्टडी मटेरियल वो सब चीज़ें पेड ग्रुप में मिलेगी। लेकिन जो फ्री यहाँ पे नहीं भी कर सकता है, मैं इसलिए डे वाइज series भी चलाने जा रहा हूँ प्लस test series भी। वीडियो सारे फ्री थे, फ्री हैं, फ्री रहेंगे। ऑल the best है, जय हिंद।